नमस्कार, Capital TV की स्पेशल स्टोरी देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ सबा शाहिद शेख। क्या हिंदू धर्म इतना सस्ता है कि कोई भी राह चलता इस पर टिप्पणी करके निकल जाए? क्या हिंदुओं को सॉफ्ट टारगेट बनाया जा रहा है? क्या हिंदुओं की धार्मिक भावनाएं आहत नहीं होती? क्या हिंदू धर्म पर कोई भी अश्लील और अमर्यादित टिप्पणी करके खुद को बहुत बड़ा योद्धा समझने लगता है? दरअसल ये सारे सवाल हम आपसे इसलिए कर रहे हैं क्योंकि हिंदुओं और सनातन धर्म को बार-बार अपमानित करने का ठेका बिहार की महागठबंधन सरकार के नेताओं ने ले रखा है, जो राजनीति में अपने चेहरे को चमकाने के लिए सनातन धर्म का इस्तेमाल करते हैं और एक बार नहीं बार-बार हिंदुओं की धार्मिक भावनाओं और उनकी आस्था को ठेस पहुंचाते हैं। ऐसा ही एक ताजा और सनसनीखेज मामला फिर से बिहार में महागठबंधन सरकार में शामिल आरजेडी के विधायक का सामने आया है, जिन्होंने अपने शब्दों की मर्यादा को खोते हुए खुद हिंदू होने के बावजूद हिंदू धर्म पर ऐसी घटिया टिप्पणी की है जिसने लोगों के बीच में हड़कंप मचा दिया है। क्या है पूरा मामला और कौन है वो लालू के विधायक जिन्होंने हिंदू धर्म के बहाने अपने आप को राजनीति ऊंचा दिखाने की शर्मनाक कोशिश की है? स्पेशल स्टोरी में आपको बताते हैं।
माफिया डॉन अतीक अहमद और भाई अशरफ की हत्या हुए सात से आठ, मगर लगता है कि अतीक अभी भी, हम ऐसा इसलिए बोल रहे हैं कि अभी भी हर दिन।
बिहार की सियासत में जब किसी को कोई मुद्दा नहीं मिलता है तो वो हिंदू धर्म पर टिप्पणी करके खुद को बहुत बड़ा तीस मार खां समझने लगता है। लेकिन ऐसा है नहीं, क्योंकि इस बार आरजेडी के विधायक ने जो अपमान मां दुर्गा और सनातन धर्म का किया है, उससे पूरे देश में विरोध की लहर देखने को मिल रही। बयान से सियासी माहौल तो बन ही गया, साथ ही साथ साधु संतों ने भी लालू के विधायक के खिलाफ मोर्चा खोल दिया। खबर में धमाकेदार ट्विस्ट का आगे खुलासा करेंगे, लेकिन पहले आपको बताते हैं कि आखिर आरजेडी विधायक ने बयान क्या दिया जिससे बवाल मचा हुआ है। दरअसल बिहार में ये पहली बार नहीं जब हिंदू धर्म के खिलाफ बयानबाजी की गई हो। इस बार राजद यानी आरजेडी, जिसके कर्ता धर्ता है बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री लालू प्रसाद यादव, उनके एक और विधायक ने हिंदुओं के खिलाफ ऐसा जहर उगला है कि चारों तरफ विद्रोह हो गया। बिहार के रोहतास जिले के डेहरी से राजद विधायक Fateh Bahadur Singh ने न सिर्फ हिंदू धर्म का अपमान किया है बल्कि मां दुर्गा पर भी सवाल उठाए और उन्हें काल्पनिक तक बता दिया। फतेह बहादुर ने एक कार्यक्रम में कहा कि मां दुर्गा जैसी कोई चीज नहीं थी, ये सब काल्पनिक बातें।
उन्होंने दुर्गा सप्तशती को एक मनगढ़ंत और बेकार कहानी बताया। इसके साथ ही उन्होंने खुद को महिषासुर का वंशज भी बताया। कुशवाहा समाज से आने वाले फतेह बहादुर ने कहा कि महिषासुर के एक प्रतापी राजा था और वो 90 प्रतिशत बहुसंख्यकों का प्रतिनिधित्व करता था। उसे मारने के लिए दुर्गा का आविष्कार किया गया। इतना ही नहीं, फतेह ने दुर्गा और भगवान शंकर के संबंधों को लेकर भी आपत्तिजनक टिप्पणी की। उन्होंने कहा कि वो सिंदूर क्यों लगाती। इतना ही नहीं, आरजेडी विधायक ने आगे कहा कि शास्त्रों में बताया जाता है कि भगवान शिव ने अन्य देवताओं के साथ आह्वान कर देवी दुर्गा की उत्पत्ति की। एक तरह से भगवान शिव ने देवी दुर्गा का आविष्कार किया, तो इस रिश्ते से देवी दुर्गा भगवान शिव की बेटी हुई। दूसरी तरफ देवी दुर्गा को महागौरी के नाम से भी बुलाया जाता है। ऐसे में गौरी भगवान शिव की पत्नी थी, तो क्या भगवान शिव ने अपनी बेटी से विवाह कर लिया था? फतेह बहादुर ने कहा कि ये सब मनुवादियों का षड्यंत्र है। महिषासुर की हत्या करने के लिए दुर्गा का इन सब ने इस्तेमाल किया और महिषासुर का वध नहीं, हत्या हुई। ये मनुवादी लोग बताने का काम करेगा कि कौन सा मैदान में महिषासुर के साथ दुर्गा ने युद्ध किया और रात्रि में कौन युद्ध करने जाती थी उसके यहाँ। फतेह बहादुर ने मां दुर्गा को न सिर्फ काल्पनिक बताया, बल्कि ये भी कहा कि जब ब्रिटिश सरकार ने भारत को गुलाम बनाया तो मां दुर्गा कहाँ थी। वहीं मीडिया से बातचीत के दौरान राजद विधायक ने कहा कि मनुवादियों के मुताबिक देश में 33 करोड़ देवी देवता है। ब्रिटिश भारत में आए और गुलाम बनाने का काम किया। उस समय भारतीयों की संख्या 30 करोड़ थी। इतना ही नहीं, फतेह बहादुर ने आगे पूछा कि मैं उन मनुवादियों से पूछना चाहता हूं जिन्होंने ये लिखा कि महिषासुर की करोड़ों सेना के साथ मां दुर्गा ने लड़ाई लड़ी और महिषासुर का नरसंहार कर दी। जब मुट्ठी भर ब्रिटिश सरकार ने भारत को गुलाम बनाया तो मां दुर्गा क्या कर रही थी? दस हाथ का औजार कहाँ था?
की दुनिया में सिर्फ अतीक अहमद ही नहीं था,
वहीं आरजेडी विधायक का मां दुर्गा का अपमान करके यहीं पर पेट नहीं भरा तो वो आगे भी बोलते हैं। और जब पूजा पाठ और पंडाल के बारे में पूछा गया तो उन्होंने पूजा अर्चना करने को नाजायज खर्च बता दिया। उन्होंने कहा कि जब दुर्गा का कोई इतिहास ही नहीं है तो लोग क्यों इतना खर्च करते? अगर वो तीनों लोक की देवी थी तो क्या भारत में ही तीनों लोक मौजूद हैं? आरजेडी विधायक ने पूछा कि अगर दुर्गा देवी रहती और इनका अवतार हुआ रहता तो ये भारत में ही क्यों, पूरे विश्व में क्यों नहीं हुआ? मैं कहता हूं कि हम कौन से हिंदू हैं? जिन मनुवादियों ने देवताओं को काल्पनिक बनाया उन्होंने ही ओबीसी, एससी, एसटी को शूद्र बना दिया।
परिवार और उसके रिश्तेदार भी इसमें।
विधायक के इस बयान से हिंदू संगठनों में काफी ज्यादा आक्रोश देखने को मिल रहा है। बजरंग दल और विश्व हिंदू परिषद ने विधायक के खिलाफ विरोध प्रदर्शन किया है।
उन्होंने विधायक के पुतले का दहन भी किया है। सनातन धर्म से जुड़े संगठन इन टिप्पणियों के खिलाफ सड़क पर उतर आए हैं, पुतला फूका है, साथ ही ऐलान किया है कि माफी नहीं मांगी तो सड़क से संसद तक विरोध करेंगे।
आपको जानकर हैरानी होगी कि अतीक की बहन
डेहरी के आरजेडी विधायक Fateh Bahadur Singh ने मां दुर्गा को लेकर विवादित बयान देकर बिहार की सियासत को गर्म कर दिया। आरजेडी विधायक की तरफ से मां दुर्गा को काल्पनिक बताने और उनके अस्तित्व पर सवाल उठाने को लेकर बीजेपी ने कड़ी आपत्ति जताई। बेगूसराय के बीजेपी सांसद और केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह ने सरकार को चेतावनी दी कि अगर हिंदू धर्म और उसके देवी देवता के ऊपर इस तरह की बयानबाजी बंद नहीं हुई तो इसका खामियाजा भुगतना पड़ सकता है। वहीं गिरिराज सिंह ने कहा है कि नीतीश और लालू की सरकार सनातन धर्म को अपमानित करने का बीड़ा उठा लिया है। जिस तरह से आरजेडी के विधायक ने मां दुर्गा के बारे में आपत्तिजनक बयान दिया, ठीक उसी तरह से इनके मंत्री ने भी रामचरितमानस को अपमानित किया था। ये लोग ऐसा करके हिंदुओं के धैर्य को बार-बार चैलेंज कर रहे हैं। आरजेडी का मंत्री रामायण को अपमानित करता है। पूरे विश्व में साधना के प्रतीक मां दुर्गा को लेकर आरजेडी का विधायक अपमानजनक टिप्पणी कर रहा। गिरिराज ने कहा है कि अगर हिम्मत है तो मुसलमानों के कुरान और उनके मोहम्मद साहब के बारे में कोई टिप्पणी करके देख ले, सिर तन से जुदा हो जाएगा। ये लोग कमजोर और पापड़ फोड़ पहलवान हैं। गिरिराज सिंह ने सरकार को चेतावनी देते हुए कहा कि इस तरह से बार-बार हिंदू धर्म और उनके देवी देवताओं का अपमान करना बंद करें, नहीं तो आने वाले समय में इसका खामियाजा भुगतना पड़ेगा।
भांजे तक पर रंगदारी मांगने, मारपीट करने, धमकी।
बिहार के शिक्षा मंत्री चंद्रशेखर यादव ने विवादित बयान देते हुए रामचरितमानस की तुलना बेहद खतरनाक जहर पोटेशियम साइनाइड से की थी। उन्होंने कहा था कि रामचरितमानस में पोटेशियम साइनाइड है, जब तक ये रहेगा तब तक इसका विरोध करते रहेंगे। इससे पहले वो रामचरितमानस को बांटने वाला ग्रंथ बता चुके हैं। दरअसल चंद्रशेखर ने कहा था कि 55 तरह का व्यंजन परोसकर उसमें पोटेशियम साइनाइड मिला दीजिए तो क्या होगा। रामचरितमानस के साथ भी यही हाल है। बिहार हिंदी ग्रंथ अकादमी में कार्यक्रम में उन्होंने रामचरितमानस के अरण्य कांड की चौपाई पुजई विप्र सकल गुणहीना। बिहार हिंदी ग्रंथ अकादमी में कार्यक्रम में उन्होंने रामचरितमानस के अरण्य कांड की चौपाई पुजही विप्र सकल गुणहीना शूद्र ना पूजहु वेद प्रवीणा की चर्चा की थी। वहीं चंद्रशेखर ने इस्लाम के पैगंबर मोहम्मद को मर्यादा पुरुषोत्तम बताया था। उन्होंने कहा था कि शैतानों की संख्या अधिक होने के बाद परमात्मा ने पैगंबर मोहम्मद को पैदा किया। उन्होंने कहा था कि अगर बेईमान भी खुद को मुस्लिम कहते हैं तो खुदा इसकी इजाजत नहीं देता। उन्होंने कहा था कि जब शैतानियत बढ़ गई दुनिया में, ईमान खत्म हो गया, बेईमान और शैतान ज्यादा हो गए, तो मध्य एशिया के इलाके में ईश्वर ने, प्रभु ने, परमात्मा ने मर्यादा पुरुषोत्तम प्रोफे-, प्रॉफिट मोहम्मद साहब को पैदा किया।
ईमान लाने के लिए। इस्लाम ईमान वालों के लिए आया, इस्लाम बेईमानी और शैतानी के खिलाफ आया, मगर बेईमान भी खुद को मुसलमान कहते हैं तो इसकी इजाज़त खुदा नहीं देता। यानी ये पहली बार नहीं जब हिंदू धर्म को निशाना बनाकर अपनी राजनीतिक रोटियां सेकने की कोशिश की गई। बिहार की सियासत में हिंदू धर्म और हिंदुओं का अपमान करने का सिलसिला लगातार चलता आ रहा है। अब देखना होगा कि क्या आरजेडी विधायक इतने विरोध के बाद अपने बयान के लिए माफी मांगते हैं या फिर नहीं। स्पेशल स्टोरी में फिलहाल के लिए इतना ही। बाकी तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए Capital TV. नमस्कार।